कृषि। भारत एक कृषि प्रधान देश है। इसकी लगभग दो तिहाई जनसंख्या अपनी आजीविका के लिए प्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर है। कृषि भारत की अर्थव्यवस्था का आधार है। इसका सकल घरेलू उत्पाद में 26 प्रतिशत योगदान है। यह देश के लिए खाद्य सामग्री सुनिश्चित करती है। कृषि विकास हमारी संपूर्ण राष्ट्रीय खुशहाली की पहली शर्त है। कृषि के प्रकार, भूमि की प्रकृति, जलवायविक विशेषताओं तथा सिंचाई की प्राप्त सुविधाओं के अनुसार भारतीय किसान निम्न प्रकार की कृषि करता है। आत्मनिर्वाह कृषि, स्थानांतरी कृषि, रोपण कृषि, गहन कृषि, आत्मनिर्वाह कृषि। हमारे देश में अधिकांश किसान आत्मनिर्वाह कृषि करते हैं। प्रायः गरीब किसान छोटी और बिखरी जोतों पर पुराने औजारों का उपयोग कर परंपरागत कृषि करते हैं। किसान अपने खेतों में उर्वरकों व अधिक उपज देने वाले व अधिक उपज देने वाले बीजों का उतना उपयोग नहीं कर पाते जितना कि करना चाहिए। किसानों को सामान्यतः बिजली और सिंचाई की सुविधाएँ उपलब्ध नहीं हैं। खाद्य पदार्थों के उत्पादन का अधिकांश हिस्सा किसान और उसके परिवारजनों में ही खप जाता है। इन क्षेत्रों में गन्ना, तिलहन, कपास और जूट जैसी नकदी फ़सलें बिजली और सिंचाई की सुविधाओं की उपलब्धता द्वारा उगाई जाती हैं।
इससे आत्मनिर्वाह कृषि व्यापारिक कृषि की ओर बढ़ रही है। स्थानांतरी कृषि। इस प्रकार की कृषि में वनों को साफ़ कर उन्हें जलाया जाता है। जब वन साफ़ हो जाता है तो उसमें दो या तीन सालों तक फ़सलें उगाई जाती हैं। भूमि की उर्वरा शक्ति कम होने एवं वहाँ फिर से जंगल के उगने पर भूमि के उस टुकड़े को छोड़कर किसान दूसरे क्षेत्र की ओर बढ़ते हैं। इस प्रकार की कृषि में सामान्यतः शुष्क धान, मक्का, मोटे अनाज और सब्ज़ियाँ उगाई जाती हैं। इस प्रकार की कृषि में प्रति हेक्टेयर उपज बहुत कम होती है। रोपण कृषि। यह एक विशेष प्रकार की झाड़ी अथवा वृक्ष कृषि है। इसमें अधिकतर बड़े-बड़े फार्म, अत्यधिक पूंजी का विनियोग तथा कृषि एवं व्यापार में आधुनिक एवं वैज्ञानिक प्रौद्योगिकी अपनाई जाती है। यह एक फसली कृषि है जिसमें रबर, चाय, कहवा, कोको, मसाले, नारियल और फलों की फ़सलें जैसे सेब, अंगूर, संतरा आदि उगाई जाती है। इसके लिए कुशल प्रबंधन, तकनीकी ज्ञान, मशीनों, उर्वरकों, सिंचाई और परिवहन सुविधाओं का होना आवश्यक है। कई रोपण कृषि क्षेत्रों जैसे चाय, कहवा और रबर बागानों में या उनके निकट ही उन्हें संसाधित करने के कारखाने लगे होते हैं।
इस प्रकार की कृषि उत्तर पूर्वी भारत के पर्वतीय क्षेत्रों, पश्चिम बंगाल के उप हिमालयी क्षेत्रों तथा प्रायद्वीपीय भारत की नीलगिरी, अनामलाई व इलायची की पहाड़ियों में की जाती है। गहन कृषि जिन क्षेत्रों में सिंचाई सुविधाओं का विस्तार हुआ है, उन क्षेत्रों में किसान उर्वरकों और कीटनाशकों का बड़े पैमाने पर उपयोग करने लगे हैं। कृषि के विभिन्न कार्यों को पूरा करने के लिए बड़े पैमाने पर मशीनों का प्रयोग होने से कृषि का यंत्रीकरण हो गया है। इससे प्रति हेक्टेयर उपज में बहुत वृद्धि हुई है और व्यापारिक कृषि को बढ़ावा मिला है। इस प्रकार की कृषि पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश में की जाती है। प्रमुख फसलें। भारत में तीन फसल ऋतुएँ हैं जिन्हें खरीफ, रबी और जायद कहते हैं। खरीफ ऋतु मानसून के आगमन से प्रारंभ होकर शीत ऋतु के प्रारंभ तक जून जुलाई से अक्टूबर नवंबर रहती है। खरीफ ऋतु में चावल, मक्का, ज्वार बाजरा, कपास, मूंगफली, मूंग, उड़द आदि फसलें उगाई जाती हैं। रबी की ऋतु शीत ऋतु के आगमन के साथ प्रारंभ होती है तथा ग्रीष्म ऋतु के आगमन यानी अक्टूबर नवंबर से मार्च अप्रैल तक रहती है। गेहूँ, जौ, चना और तिलहन, अलसी, तोरिया तथा सरसों ये फसलें इस ऋतु में उगाई जाती हैं।
जायद ग्रीष्म की छोटी फ़सल ऋतु है। चावल, मक्का, सब्ज़ियाँ और फल इस ऋतु की प्रमुख फ़सलें हैं। तरबूज और ककड़ी, खीरा आदि नदियों के किनारे बलुई भागों में उगाए जाते हैं। भारत में विभिन्न प्रकार की फ़सलें उगाई जाती हैं, जिन्हें निम्न शीर्षकों के अंतर्गत रखा जा सकता है। खाद्यान्न, दलहन और तिलहन, रेशेदार फ़सलें, पेय फ़सलें और नकदी फ़सलें। खाद्यान्न। खाद्यान्न फ़सलें देश के कुल बोए गए क्षेत्र के लगभग तीन चौथाई भाग पर उगाई जाती हैं। कुल कृषि उत्पादन में खाद्यान्न फ़सलों का लगभग 50 प्रतिशत योगदान है। चावल, गेहूँ, ज्वार बाजरा और मक्का प्रमुख खाद्यान्न फ़सलें हैं। चावल चीन के बाद भारत का चावल के उत्पादन में विश्व में दूसरा स्थान है। यह शुद्ध बोए गए क्षेत्र के एक चौथाई भाग पर उगाया जाता है। इससे देश की लगभग आधी जनसंख्या का भरण पोषण होता है। भौगोलिक दशाएँ। चावल एक उष्णकटिबंधीय पौधा है। इसकी अच्छी उपज के लिए उच्च तापमान तथा उच्च आर्द्रता की आवश्यकता होती है। इसके लिए लगभग 24 डिग्री सेंटीग्रेड औसत मासिक तापमान की आवश्यकता होती है। बोने, बढ़ने और काटने की अवधि में चावल के लिए भिन्न तापमानों की आवश्यकता होती है।
इसकी अच्छी उपज के लिए 100 सेंटीमीटर वर्षा आवश्यक होती है। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में सिंचाई की मदद से चावल उगाया जाता है। मुख्य रूप से पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश। उत्पादन एवं वितरण। चावल देश के विस्तृत भागों में उगाया जाता है। पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और तमिलनाडु चावल के प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। उत्पादित चावल का अधिकांश भाग स्थानीय रूप में ही खप जाता है, अतः कम मात्रा में ही इसका निर्यात हो पाता है। चावल दक्षिण पूर्व एशिया के देशों, संयुक्त राज्य अमेरिका तथा संयुक्त अरब गणतंत्र को निर्यात किया जाता है। गेहूँ। यह भारत की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है। यह मुख्य रूप से देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भागों में उगाई जाती है। चीन के बाद भारत संसार का दूसरा प्रमुख गेहूँ उत्पादक देश है। भौगोलिक दशाएँ। गेहूँ रबी ऋतु की फसल है। इसके लिए बोते समय 10 डिग्री सेंटीग्रेड से 15 डिग्री सेंटीग्रेड तथा पकते समय 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान की आवश्यकता होती है। 75 सेंटीमीटर वर्षा इसके उत्पादन के लिए अधिक उपयुक्त है। इसके लिए अच्छे जल निकास वाली उपजाऊ मिट्टियाँ आवश्यक हैं। चावल की तुलना में गेहूँ की खेती में कम श्रम की आवश्यकता होती है। इसे देश के कुल बोए गए क्षेत्र के छठे भाग पर उगाया जाता है। उत्पादन एवं वितरण।
गेहूँ की खेती मुख्यतः उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और बिहार में की जाती है। वर्तमान समय में गेहूँ का निर्यात भी किया जा रहा है। मोटे अनाज, ज्वार, बाजरा और रागी भारत में उगाए जाने वाले प्रमुख मोटे अनाज हैं। ज्वार क्षेत्रफल और उत्पादन की दृष्टि से ज्वार भारत का तीसरा महत्वपूर्ण खाद्यान्न है। भौगोलिक दशाएँ 18 डिग्री से 32 डिग्री सेल्सियस औसत मासिक तापमान इसके उत्पादन के लिए उपयुक्त है। ज्वार के लिए लगभग 30 से 60 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। उत्पादक राज्य। ज्वार के प्रमुख उत्पादक राज्य महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश हैं। बाजरा। यह भी शुष्क और कोष्ण जलवायु की फ़सल है। इसके उत्पादन की जलवायु दशाएँ ज्वार के समान ही हैं। बाजरा का सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य राजस्थान है। इसके अन्य उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात और हरियाणा हैं। रागी। यह वर्षा पर निर्भर एक खरीफ फ़सल है। इसे अच्छे जल निकास वाली जलोढ़, दोमट और लाल या काली बलुई दोमट मिट्टियों की आवश्यकता होती है। इसके लिए आवश्यक जलवायु दशाएँ बाजरा के समान ही हैं। यह कर्नाटक और तमिलनाडु के शुष्क भागों में उगाई जाती है। मक्का। यह एक मोटा अनाज है जिसका उपयोग खाने और चारे दोनों के लिए होता है। इसे विभिन्न प्रकार की जलवायु दशाओं और मिट्टियों में उगाया जाता है। भौगोलिक दशाएँ। यह मुख्यतः खरीफ ऋतु की फ़सल है।
इसके लिए 21 डिग्री से 27 डिग्री सेल्सियस तक तापमान की आवश्यकता होती है। मक्का 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में उगाई जाती है। दलहन और तिलहन। दलहन दालें शाकाहारी भोजन के लिए प्रोटीन के प्रमुख स्रोत हैं। तूर या अरहर, उड़द, मूंग, मसूर, मटर और चना प्रमुख दालें हैं। अरहर, उड़द और मूंग खरीफ की फ़सलें हैं, जबकि मसूर, मटर और चना रबी की फ़सलें हैं। अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों को छोड़कर दालें देश के सभी भागों में उगाई जाती हैं। दालों के पौधे मृदा की उर्वरा शक्ति पुनः स्थापित करने में सहायक होते हैं। अतः दालों को अन्य फ़सलों के साथ शस्यावर्तन के रूप में उगाया जाता है। उत्पादक राज्य चना के प्रमुख उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान हैं। चना के अन्य उत्पादक राज्य महाराष्ट्र और कर्नाटक हैं। अरहर मुख्यतः महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश में पैदा की जाती है। तिलहन भारतीय भोजन में वनस्पति तेल का महत्वपूर्ण स्थान है। तिलहनों से निकालने के बाद खली बच जाती है, जो पशुओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मूंगफली, तिल, तोरिया, सरसों, अलसी और अरंडी प्रमुख तिलहन फ़सलें हैं। सोयाबीन, बिनौला, सूरजमुखी तथा साफ्लावर से भी तेल निकाला जाता है। मूंगफली यह भारत की सबसे महत्वपूर्ण तिलहन है।
मूंगफली से देश का लगभग 50 प्रतिशत खाद्य तेल प्राप्त किया जाता है। उत्पादक राज्य। इसके प्रमुख उत्पादक राज्य आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक, गुजरात और महाराष्ट्र हैं। ये राज्य देश के उत्पादन का लगभग पचासी प्रतिशत खाद्य तेल पैदा करते हैं। तिल, यह वर्षा पर निर्भर फ़सल है। यह उत्तर भारत में खरीफ फ़सल के रूप में तथा दक्षिण भारत में रबी फ़सल के रूप में उगाया जाता है। उत्पादक राज्य, यह भारत के प्रायः सभी भागों में उगाया जाता है, परंतु गुजरात, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक और मध्य प्रदेश इसके प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। तोरियाँ तथा सरसों उत्तरी भारत की सबसे महत्वपूर्ण तिलहन फ़सलें हैं। ये रबी की फ़सलें हैं। कभी-कभी इन्हें मिश्रित फ़सलों के रूप में उगाया जाता है। उत्पादक राज्य, इनके प्रमुख उत्पादक राज्य राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश हैं। अलसी, यह रबी की फ़सल है। रूस और कनाडा के बाद भारत का संसार में अलसी के उत्पादन में तीसरा स्थान है। उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र अलसी के प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। अरंडी अरंडी छोटे पेड़ों वाली एक फ़सल है। इसे खरीफ और रबी दोनों ऋतुओं में उगाया जाता है। भारत में संसार की 20 प्रतिशत अरंडी पैदा की जाती है और उत्पादन में ब्राज़ील के बाद भारत का दूसरा स्थान है। उत्पादक राज्य गुजरात, आंध्र प्रदेश और राजस्थान इसके प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। रेशेदार फ़सलें, कपास और जूट भारत की दो प्रमुख रेशेदार फ़सलें हैं।
कपास, यह उष्ण और उपोष्ण क्षेत्रों में उगाई जाती है। यह खरीफ की फ़सल है। इसके लिए वर्ष में 210 दिन पाला रहित होने चाहिए। कपास की फ़सल को तैयार होने में छह से आठ महीने लगते हैं। फ़सल को तैयार होने के समय खुला मौसम एवं तेज धूप आवश्यक है। इससे रेशों में चमक बनी रहती है। कपास के डोडे यानी कॉटन बॉल्स को चुनने के लिए सस्ते एवं कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है। कपास के लिए काली और जलोढ़ मिट्टी उत्तम होती है। इसे मुख्यतः सिंचाई की सुविधा वाले क्षेत्रों में उगाया जाता है। चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद भारत कपास का तीसरा बड़ा उत्पादक देश है। उत्पादक राज्य महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, पंजाब और गुजरात कपास के प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। जूट यह उष्ण और आर्द्र जलवायु की फ़सल है। जूट के पौधे गला यानी सड़ाकर रेशा प्राप्त किया जाता है। उत्पादक राज्य देश के जूट उत्पादन का लगभग संपूर्ण भाग पाँच राज्यों पश्चिम बंगाल, बिहार, असम, उड़ीसा और मेघालय में उगाया जाता है। पेय फ़सलें चाय और कहवा भारत की महत्वपूर्ण पेय फ़सलें हैं। चाय भारत में चाय एक विशिष्ट रोपण फ़सल है। चाय झाड़ियों की कोमल पत्तियों को संसाधित करके प्राप्त की जाती है। उष्ण और उपोष्ण फ़सल होने के कारण चाय उष्ण आर्द्र जलवायु में खूब अच्छी तरह पनपती है। चाय की उपज के लिए 20 डिग्री से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान आदर्श माना जाता है। 150 से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा इसके लिए उपयुक्त है।
उच्च आर्द्रता कोमल पत्तियों के विकास के लिए आवश्यक है। यह उत्तम जल निकास वाली मिट्टी में खूब पनपती है। चाय श्रम प्रधान फ़सल है। इसके लिए अधिक संख्या में सस्ते और कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है। चाय के बागानों में ही चाय को संसाधित किया जाता है। उत्पादक राज्य। चाय के प्रमुख उत्पादक राज्य असम, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और केरल हैं। भारत संसार में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश है। कहवा, यह भारत की दूसरी महत्वपूर्ण पेय फ़सल है। भौगोलिक दशाएँ, इसके लिए उष्ण और आर्द्र जलवायु दशाएँ आवश्यक होती हैं। कहवा की उपज के लिए 15 डिग्री से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तथा 150 से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा चाहिए। उत्पादक राज्य कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु कहवा के प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। भारतीय कहवा अपनी गुणवत्ता के लिए प्रसिद्ध है, अतः अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में इसकी बहुत मांग है। इसके निर्माण से देश को अच्छी रकम विदेशी मुद्रा के रूप में मिलती है। नकदी फ़सलें, गन्ना, यह चीनी, गुड़ और सारसारी का प्रमुख स्रोत है। यह लंबी अवधि वाली फ़सल है। भौगोलिक दशाएँ, इसके लिए 21 डिग्री से 27 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तथा 75 से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाली गर्म और आर्द्र जलवायु आदर्श है। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में इसके लिए सिंचाई आवश्यक है। लगभग बानवे प्रतिशत गन्ने के क्षेत्र सिंचित हैं। इसे विभिन्न प्रकार की मिट्टियों में उगाया जा सकता है। गन्ने की खेती के लिए विभिन्न स्तरों पर बड़ी संख्या में श्रमिकों की आवश्यकता होती है।
ब्राजील के बाद भारत संसार का दूसरा सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक देश है। उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश गन्ने के प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। रबर विभिन्न जातियों के पेड़ों के दूध या रस से रबर पैदा की जाती है। इसका उपयोग टायर या ट्यूब के अलावा विभिन्न औद्योगिक उत्पादों में किया जाता है। भौगोलिक दशाएँ रबर उष्ण और आर्द्र जलवायु का पौधा है। इसके लिए अधिक वर्षा लगभग 300 सेंटीमीटर तथा उच्च तापमान आवश्यक है। भारत संसार का पांचवां बड़ा रबर उत्पादक देश है। भारत की लगभग संतानवे प्रतिशत प्राकृतिक रबर की मांग घरेलू उत्पादन से पूरी हो जाती है। उत्पादक राज्य केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, असम और त्रिपुरा प्रमुख रबर उत्पादक राज्य हैं। फल भारत संसार में फलों और शाक सब्जियों का दूसरा सबसे बड़ा देश है। आम और केले के उत्पादन में तो भारत का संसार में पहला स्थान है। आम, केला, सेब, काजू, संतरा, अंगूर, आड़ू, नाशपाती और झरबेरी भारत में उगाए जाने वाले महत्वपूर्ण फल हैं। प्रौद्योगिक और संस्थागत सुधार। प्रौद्योगिक सुधार, रहट, लकड़ी का हल और बैलगाड़ी का प्रयोग विगत कई सदियों से भारतीय कृषि में होता रहा है। यह अपने में उत्तम प्रौद्योगिकी के प्रतीक स्वरूप हैं। भारतीय किसानों ने अपेक्षाकृत थोड़े से समय में नई प्रौद्योगिकी क्रांति का अनुभव किया। इसके परिणाम स्वरूप रहट को पानी के पंप यानी ट्यूबवेल से, हल को हैरो एवं ट्रैक्टर से और बैलगाड़ी को ट्रक से बदल दिया गया। इसके बाद पक्की सड़कों और संचार के तीव्रतर साधनों का विकास हुआ।
जिसके परिणाम स्वरूप किसान अपने कृषि उत्पादों को निकट व दूरवर्ती बाजारों तक लाने ले जाने में समर्थ हुआ है। सिंचाई के लिए खेतों को पानी से भरने के स्थान पर अब ड्रिप या फव्वारों से सिंचाई की सुविधा मिलने लगी है। कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए अब बड़े पैमाने पर रासायनिक उर्वरकों का उपयोग किया जा रहा है। रासायनिक उर्वरकों के साथ-साथ जैव खादों का उपयोग किया जाने लगा है, जिससे मिट्टी की उर्वरा शक्ति को बढ़ाया जा सके। अधिक उपज देने वाले तथा कम समय में पकने वाले बीजों के विकास ने कृषि उत्पादन में क्रांति ला दी है। अधिक उपज देने वाले बीजों का विस्तृत क्षेत्र में उपयोग ने 20वीं शताब्दी के छठे और सातवें दशकों में हरित क्रांति को जन्म दिया। भारत में श्वेत क्रांति यानी दूध उत्पादन ने हरित क्रांति का अनुसरण किया है, जिसे ऑपरेशन फ्लड के नाम से पुकारते हैं। संस्थागत सुधार। समय समय पर केंद्रीय और राज्य सरकारों ने कृषि सुधार के लिए विविध उपाय किए हैं। सरकार ने विभिन्न सुविधाएँ प्रदान कर सार्वजनिक उपक्रमों के माध्यम से कृषि सुधार के कार्यक्रमों को आगे बढ़ाया है। इसके तहत निम्न उपाय किए गए हैं। जमींदारी प्रथा का उन्मूलन, छोटी जोतों की चकबंदी कर उन्हें आर्थिक रूप से उपयोगी बनाया है। रेडियो और दूरदर्शन के माध्यम से किसानों को खेती की नवीनतम तकनीकों से परिचित कराया जाता है।
फसल बीमा योजना के तहत फसल की बर्बादी की भरपाई का प्रावधान किया गया है। प्रायः फसलें प्राकृतिक आपदाओं जैसे सूखा, बाढ़, ओला, वृष्टि, चक्रवात, आग, रोग आदि से नष्ट हो जाती हैं और किसान को हानि उठानी पड़ती है। परंतु फसल बीमा के द्वारा घाटे की पूर्ति संभव है। किसानों को कृषि के आधुनिकीकरण के लिए ग्रामीण बैंक तथा सहकारी समितियों द्वारा बहुत कम ब्याज दर पर ऋण की सुविधाएँ उपलब्ध हैं। दूरदर्शन और रेडियो के माध्यम से किसानों को मौसम तथा मौसम विशेष में फसलों को बोने की विस्तृत जानकारी दी जाती है। सरकार ने अनिश्चितता को दूर करने के लिए विभिन्न फसलों का न्यूनतम मूल्य निर्धारित कर किसान के हितों की सुरक्षा की है। वैश्वीकरण और इसका भारतीय कृषि पर प्रभाव। वैश्वीकरण का उद्देश्य अपनी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ जोड़ना है। यह स्वतंत्र एवं मुक्त अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के सिद्धांत पर आधारित है, जिसे एक निश्चित समयावधि में पूरा करना है। वैश्वीकरण ने अब संसार के अनेक देशों को आपसी व्यापारिक समझौते करने की प्रक्रिया से मुक्त कर दिया है। वैश्वीकरण से सुनिश्चित होता है कि तुलनात्मक मूल्य पर उच्च कोटि की वस्तुएँ ही बाजार में टिक सकेंगी। अतः इसके लिए विकसित प्रौद्योगिकी तथा भारी मात्रा में पूंजी की आवश्यकता होती है। इससे औद्योगिक तथा प्रौद्योगिकीय रूप से विकसित देशों को लाभ पहुंचेगा।
भारत अपने किसानों के कुछ एक उत्पादों को कृत्रिम रूप से संरक्षण देकर उन्हें विदेशी प्रतिस्पर्धा से बचाता रहा है, परंतु नई नीति के कारण अब उन्हें नए औद्योगिक पर्यावरण में खुलकर भाग लेने का अवसर मिला है। इस बदलते परिदृश्य में हमें अपनी अनुकूल जलवायु और मृदा का सर्वोत्तम उपयोग करना है। हमारे पास अपेक्षाकृत सस्ता, पर्याप्त मानव श्रम है, जिनकी कार्य क्षमता को बढ़ाने के हर संभव प्रयास करने चाहिए। हमें अपनी कृषि को नए और विकसित औजारों, उपकरणों, मशीनों से सुसज्जित करना चाहिए, ताकि हम विकसित देशों से प्रतिस्पर्धा करने में समर्थ हो सकें। वैश्वीकरण के साथ अब हम विदेशों से पर्याप्त पूंजी प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रक्रिया से जुड़ने से कभी-कभी कई कठिनाइयाँ और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, परंतु आगे चलकर इसमें लाभ होगा। धैर्य और कठोर परिश्रम विकट कठिनाइयों एवं चुनौतियों में हमारी मदद कर सकते हैं। विश्व स्तरीय प्रतिस्पर्धा में ठहरने के लिए भारत को अपने विशाल कृषि क्षमता का सही और योजनाबद्ध तरीकों से उपयोग करना चाहिए। हमें विकसित देशों की तरह जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग करना चाहिए। देश के भीतर ही कृषि उत्पादों के लिए अप्रतिबंधित एवं एकीकृत राष्ट्रीय बाजार का निर्माण किया जाना चाहिए। इस कदम के लिए आधारभूत संरचना के सघन जाल जैसे सड़क, बिजली, सिंचाई की सुविधाओं के विकास की आवश्यकता है। किसानों और व्यापारियों को आसान शर्तों और कम ब्याज दरों पर ऋण सुविधा उपलब्ध कराना भी आवश्यक है।